अब तो मैं अपनी वीडियो में हज़ार बार बोल चुका हूँ कि सब्सक्राइब कर दो, वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब कर दो, लेकिन तुम लोग करते ही नहीं। मतलब मेरे पर कुछ शब्द ही नहीं बचे यार अब।
बेशर्मो शर्म करो शर्म।
तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पांच ऐसी गलतियां जो हर प्लेयर अपनी प्रो की जर्नी में कभी ना कभी तो कमिट करता ही है, क्योंकि मैंने भी की है, हर कोई प्लेयर करता है, क्योंकि कई लोग इसको जान के करते हैं, उनको पता है गलतियां हो रही है, कैसे सुधार लाना है पता नहीं, और कई लोग अनजान में करते हैं, उनकी प्रोनेस में रुकावट आती है, कैसे, क्योंकि उनको नहीं पता होता है कि उनसे गलती हो रही है और उसमें कैसे सुधार लाएंगे। बट don't worry, आज की इस वीडियो के एंड तक बने रहने के बाद आपको ये पांच गलतियाँ पता चल जाएगी और इसके मैं आपको सोल्यूशन भी बताऊँगा कैसे ठीक कर सकते हो। और मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि आज की इस वीडियो के बाद आपको कभी भी इन पांच गलतियों को सुधार लाने में कोई और वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
क्या बात क्या बात करता है यार।
लेकिन गाइस अगर आपको ये वीडियो इतनी ही पसंद आ भी गई हो, मेरी एडिटिंग भी अच्छी लग गई हो, तो लाइक कर जाए। कैसी लगी वीडियो, कैसी लगी टिप्स, ऐसी और टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियोस चाहिए नहीं चाहिए, कमेंट सेक्शन तो पढ़िए, कमेंट कर दो। And last but not the least guys, अगर आपको ये चैनल बिल्कुल ही पसंद आ गया हो, आपको अच्छा लग रहा हो चैनल, तो भाई किस चीज़ का इंतजार, नीचे स्क्रॉल डाउन करो, वीडियो को पॉज करके सब्सक्राइब करो। और मेरा नाम है राम, आप लोग देख रहे हैं Gamfluent Ram. चलिए शुरू करते हैं।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता।
हेल्प टीममेट ऑलवेज, ये हमारी पहली टिप है। अब इस टिप को समझाने के लिए सबसे पहले आप ये क्लिप को देखो, मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। मैं जाता हूँ फोर we four randoms में, मेरी टीम में रैंडम्स, आगे वाली टीम में रैंडम्स। अब यहाँ पे मेरा एक टीममेट नॉक होता है, जो उसको नॉक करता है मैं उसको नॉक करता हूँ। अब मेरे पास एचपी कम होती है तो मैं वुकोंग बनता हूँ, दूसरे बंदे को हमला कर रहा होता हूँ। मैं जैसे इस पर रश कर रहा होता हूँ मेरे को नोटिस होता है मेरा टीममेट नॉक हुआ हुआ है और मैं उसको फटाफट से रिवाइव करने जाता हूँ। अब वहाँ पर जो सामने बंदा गया है वो सून और लेटर नॉक हो जाएगा। लेकिन गाइस यहाँ पर मैं एक चीज़ एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, जितने भी हमारे प्रो बंदे हैं यूट्यूब पर, राइस स्टार, रुओ, वाइट ट्रिपल फोर, ये सब one v four, one v two, one v three क्यों करते हैं? क्योंकि गाइस पहले वाले बंदे के साथ दो और एक और तीन और बंदे जुड़ जाते हैं, जिससे उसकी पूरी टीम की स्ट्रेंथ ज़्यादा हो जाती है और बंदे पे भार ज़्यादा हो जाता है। वैसे ही उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ पर एक बंदे को रिवाइव करने का सोचा, ताकि अगर मेरा मैं नॉक हो जाऊँ, मेरा टीममेट नॉक हो जाए, हम मर जाए, कम से कम एक बंदा तो उसको मार ही पाएगा, या नहीं भी मार पाए तो कम से कम मैंने कोशिश तो की, कोशिश करने वाले की हार नहीं होती। अब जैसे ही मेरा टीममेट आगे गया, मैंने इसको रिवाइव पे डाला, वो नॉक हुआ, मैंने जो नॉक टीममेट था उससे अपने आप को मेडी मारी, मैं आगे गया और मैंने किल निकाल के बुया कर लिया। तो जब भी हो सके गाइज, अगर आपको लगे कि मैं नहीं कर पा रहा, कुछ ज़्यादा ही अर्जेंट चीज़ है, मैं नहीं होगा मुझसे, तो भाग जाओ, मे बी रैंक मैच में बार्गेन टोकन या उस चीज़ से कर दो, बट कर दो गाइज। टीममेट आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए जब भी आप डुओ या स्क्वाड मैच खेलो।
तो गाइस दूसरी गलती को एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको बताता हूँ। मैं आता हूँ solo versus solo rank match में। मेरा अभी स्कोर चल रहा है काफ़ी हाई ऑलमोस्ट टू स्टार होने वाला तो अच्छा माइनस भी लगता है। मैं पीक पर आता हूँ, एक बंदे को मारता हूँ, सामने एक बंदा होता है जिसको मैं डैमेज करता हूँ अच्छा वाला, वो भी मेरे को अच्छा डैमेज करता है बट वो क्रोनो लगा लेता है। मेरे पास कवर नहीं होता, मैं फटाफट से पीछे जाता हूँ, जो डब्बा होता है डस्टबिन में, मैं कवर ले लेता हूँ फटाफट से। दो तीन मिनट में वही रुकता हूँ और यहाँ से हमारी टिप का नाम पड़ता है बैक ऑफ़ when needed अब जिनको नहीं समझ आया बैक ऑफ़ when needed है तो हिंदी में कहेंगे, भाई पीछे ले ले, नहीं हो पाएगा हमसे। क्यों? क्योंकि गाइस सामने है क्रोनो। अब यहाँ पे क्रोनो की बात नहीं है, उसके पास कवर है, आपके पास कुछ भी नहीं है, ना मेरा वुकोंग है, ना कुछ है। बट मेरे कवर में आने से मेरा रैंक भी बच गया, मेरा जो किल था वो भी बच गया, साथ ही साथ मेरे को लूट लेने का चांस सब बच गया। I am totally safe थोड़ी देर मैं वहाँ बैठा रहा जब तक वो अपना होगा, मेरे को लगा था वो मेरे को मारेगा, बट थोड़ी देर बाद मैं वहाँ से खुद निकल गया, सामने मेडिकेट थी, मैं लकी था, मैंने फटाफट से हील करके बाद में मैच को बुया कर लिया। तो यहाँ से हमें चीज़ पड़ती चलती है बैक ऑफ़ when needed. और यहीं पर जब मैंने डस्टबिन का कवर लिया तो हमें पता चलता हमारी थर्ड टिप जो कि है कवर फायर। कवर फायर को एक्सप्लेन करने के लिए आप ये क्लिप देखो जो मैंने डबल एम टू भी चलाई, काफ़ी अच्छी चलाई है मेरे हिसाब से तो, बट अगर आपको अच्छी लगती है तो ऑफकोर्स ज़रूर लाइक करें और कमेंट कर देना कैसी लगी ये क्लिप। तो चलो आप क्लिप देखो, फिर मैं बाद में बात करता हूँ। होपफुली आपको एम ए टू बी का गेम प्ले अच्छा लगा होगा। अब मैं यहाँ एक्सप्लेन करता हूँ मैंने किया क्या। एक बंदा ऊपर होता है जो मैंने मारा, जो मैंने क्लिप में नहीं दिखाया, तो एक तो तुम किल ऐसी ले लो। यहाँ से मेन बात शुरू होती है। सामने एक बंदा था जिसको मैंने बॉडी देते ही कवर लिया, उससे पहले में भी मैं कवर में आया, वो कवर में नहीं है और उसके कवर ना रहने में मैंने उसका हेड भी ले लिया बाद में। यहाँ पर टिप आती है, जब भी तुम लड़ने जाओ वॉल भाई तुम क्या कर लोगे, बीस पच्चीस रख लेते हो, कलेक्शन बना लेते हो, कलेक्शन लेके बूया करने का तो घर तो लेके नहीं जाओगे, गेम में ही यूज़ करोगे, तो भाई लगाया करो। वो नहीं है तो कवर लेके फिर लड़ा करो। ओपन में हो तो कूद कूद के इधर उधर कंफ्यूज करो बंदों को, तब जाके कवर पकड़ के फिर मारो। नहीं मार सकते तो बैक ऑफ when needed, जैसे हमने टिप लगाई, लेकिन कवर फायर हमेशा होना चाहिए। अब इन बंदों के पास कवर था बट मेरे पास एम ए टू भी थी, तो मैंने आराम से आर पार मार के एस कर लिया। तो होपफुली गाइस आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। ओके, इंटरवल ख़त्म। नेक्स्ट प्रो थिंग आती है हमारे पास बैनर। अब बैनर सुनने में ज़्यादा कुछ नहीं लगता बट इंपॉर्टेंट है। जब भी आप किसी को मारते हो आपका नाम वहाँ लिखा आता है बैनर के ऊपर, जैसे मेरा नाम लिखा है Ram twenty three F F, ये मेरी यू I D भी है, जो लोग यू I D लेते हैं वो यहाँ से भी ले सकते हैं।
तो बैनर क्या प्ले रोल करता है, यहाँ रोल क्या प्ले करता है कि जब भी कोई मेरा नाम पढ़ता है तो वो क्लियरली पढ़ पाता है कि मेरा बैनर सुंदर होता है। जैसे अगर लेकिन मैं यहाँ पर Wukong the legend, digital flame, life of Hayato, party animal जो थोड़े ग्राफिकल वाले होते हैं उनमें मेरा नाम छुप जाता है, क्योंकि उनके खुद ही ग्राफिक्स इतने स्टैंड आउट कर रहे होते हैं कि मेरा नाम उसमें छुप जाता है। तो मैं छुपाना तो नहीं चाहता, मैं तो चाहता हूँ रिकग्निशन मिले मेरे को, मेरे नाम से कोई बोले हाँ राम ट्वेंटी थ्री एफ एफ या राम एफ एफ। तो उस चीज़ के लिए मेरे को बैनर कुछ ऐसा सा रखना पड़ता है जो प्लेन रहे, सुंदर लगे और साथ ही साथ एट द सेम टाइम बंदा नाम पढ़ सके। अगर कोई अच्छा बैनर नहीं हो तो तुम डिफ़ॉल्ट भी लगा सकते हो। मेरा प्रेफर्ड रहता है सी एस आर का रैंक सीज़न डायमंड का, फिफ्थ सीज़न जो उसका था डायमंड का मैं लगा के रखता हूँ, जो मेरे ख्याल से सबसे अच्छा होता है। और साथ ही साथ जो एवेटार होता है वो तुम्हारे ऊपर है, तुम्हें उसको साथ में ब्लेंड इन करना है नहीं करना वो तुम्हारे पर कम्प्लीटली। मैं जैसे मैं यहाँ पे सीज़न नाइनटीन रखता हूँ। नेक्स्ट थिंग जो हमारी आती है वो है land away from plane line. Okay, अब land away from plane line का सिंपल सा ही मतलब है, जैसे कि ये मेरा एक स्क्वाड मैच है और अभी वेनम और कार्नेज का हमारे साथ वो चल रहा है कोलैबोरेशन, तो प्लेन काफ़ी सुंदर है बाय द वे। तो यहाँ पर मेरा फ्रेंड कहता है कि फैक्ट्री चलते जो कि ब्लू जोन है यहाँ पे बरमूडा रीमास्टर, लेकिन गलती क्या है, ब्लू जोन ठीक है बट वो कुछ ज़्यादा ही पास है। अब जैसे मैंने यहाँ पे मार्क किया ship yard, samurai's garden, observatory, academy, circuit, ये सारी जगहें प्लेन से दूर है एंड रूट से भरी हुई होती है। तो अगर कोई स्क्वाड जाए, डुओ जाए, सोलो जाए तो लूट अच्छा भी मिलता है, सेफ भी रहते हो शुरू में, क्योंकि जो लोग रैंक पुश करते हैं उनको लूट अच्छा चाहिए होता है लड़ने के लिए। तो ब्लू जोन में जाओ, ब्लू जोन में जाने में कोई दिक्कत नहीं है, जाओ, लेकिन जब वो थोड़ा दूर हो तब जाओ, या तुम एक काम करो लेट जाया करो, क्योंकि ब्लू जोन लोग इसलिए जाते हैं द पर्पस कि वहाँ पे उनको अच्छा लूट मिलेगा, लैंड होती ही लूट मिल जाता है। लेकिन अगर वही ब्लू जोन थोड़ा दूर होगा तो जो टीम सबसे पहले उतरेगी वो पहुँचेगी भी, उनको अच्छा लूट भी मिलेगा। तो यूजुअली जब भी ब्लू जोन पास हो तो उसको अवॉइड किया करो, और जितनी सी डेंजरस जगहें पास में हो ना उनसे दूर ही रहा करो, क्योंकि तुम्हें लूट की ज़रूरत है। कई लोग क्या करते हैं एक ही गन लेके रश करते हैं, जो कि गलत बात है। In the end main point ये है कि प्लेन से दूर उतर के अच्छा लूट लेके फिर गेम प्ले शुरू करो, किल निकालो, हो सके तो बुया भी निकाल लो और अच्छा प्लस हो। एनी गाइस, नया सीज़न आने वाला है, मैं भी उसकी तैयारी में हूँ, आप लोग भी तैयारी में होंगे। तो इस तैयारी में अगर आपको मदद चाहिए मेरे से, ऐसी वीडियो चाहिए रैंक टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मेरे को बता जाना। और आज की वीडियो यहीं पर हम समाप्त करते हैं। ये पांच वो मिस्टेक्स जो प्लेयर अभी भी कमिट कर सकता है जो मेरी वीडियो देख रहा हो, तो प्लीज़ सुधार लेना। और मैं आप लोगों से मिलूंगा किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हाँ हाँ
सही पकड़े हैं।
हाँ बिल्कुल सही, बाय बाय।